कानपूर, कानपूर में खत्म हुई पुलिस की दहशा, अपराधी हुए बेलगां, कानपूर पुलिस नहीं लगा पा रही अपराध पर लगां, जनपद में बढ़ता चा रहा अपराध का ग्राफ, मामूली बाद के चलते प्रिंस होटल के संचालक, अमन बाजपई की हत्या कलेक्टर गंज थानाच शेत्र का मामला, होटल लगजरी इन एबी होटल के बाहर लोही की रोट से हमला कर हुई हत्या, अमन बाजपई नाम के युवक की हत्यागर मौके से परार हुए हत्यारे, शेत्री ये लोगों के बताया नुसार कुछ देर पहले होटल लगजरी के स अंचालक कल्यू वा साथी सोनू ठाकुर से म्रतक का हुआ था विवाद, सूचना के काफी देर के बाद बाजसाही ना का, कलेक्टर गंज अनवर गंज थानाच शेत्रों की पहुची पुलिस, युवक को उर्सला अस्पताल में कराया भरती, डॉक्टरों ने युवक को कि अमरत खोशे, वाई पुलिस द्वारा पूस्ताच करने पर होटल के स्टाफ ने कुछ भी जानकारी देने से किया इंकार, तानाच शेत्र कलेक्टर गंज अंतरगत प्रिंस होटल के करमचारी आमन बाजपई पर होटल लगजरी इन के मालिक वा उसके करमचारियों द्वार इसको ने कर दो है और यह संग्यार में आया था कि कल रात लगबग साड़े-दस-ग्यारा बज़े के आसपास या उससे भी आदा एक गंटा बाद में, यह जो अमन बाजपी है, यह जो प्रिंस होटल का संचालक और ओनर है, यह और एक दूसरे जो ओनर है, एक न्यू लग से इस पे हमला किया, जिसके बाद इलाज के दौरान इसकी हैलेट में जाके डेथ हो गई है, जो दूसरे होटल के संचालक हैं, और उनके जो स्टाफ है, उनके खिलाब मुकदमा काइम किया गया है, आठ लोगों को इहरासत में लेके पूश्टाश की जा रही है, और बाकी जो विवाद था, वो इसी तरह के इन्होंने और भी होटेल्स यहां वाँ गैस्टाउस बनाई हुएं दोनों पक्षों ने, उन्हीं की लीज को लेकर यहां उनके पार्टनर्शिप में चलाने को लेकर इस चीजों को लेकर इनके मद्द विवाद प्रकाश में आया है, इस नील कुमार की रिपोर्ट